हाय एवरीवन, आज हम बनाएंगे moti Mirch ka achar। अगर आप moti Mirch ka achar हमारे मेथड से बनाएंगे तो ये अचार बहुत ही लाजवाब और टेस्टी बनकर तैयार होगा और साल भर के लिए इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो देर किस बात की, चलिए फटाफट से मिर्च का अचार बनाना स्टार्ट करते हैं। मिर्च का अचार बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है 250 ग्राम मोटी मिर्च और मिर्च को हमने खूब अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद हमने इसको एक साफ कपड़े से सुखा लिया है और इसको सुखाना ज़रूरी है। अगर मिर्च में नमी होती है तो मिर्च का अचार अच्छा नहीं बनता है, जल्दी ख़राब हो जाता है। और अब हम इसके बीच में चीरा देंगे ताकि इसमें मसालों को भर सकें। सभी मिर्च बीच से कट हो चुकी हैं। अब हम आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। मसाले तैयार करने के लिए हम सबसे पहले एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे 1 स्पून ज़ीरा, 1 स्पून अजवाइन, 1 स्पून रई, 1 स्पून सौंफ, 1 स्पून मेथी। हमें इसे 2 मिनट के लिए रोस्ट करना है क्योंकि मसालों में नमी रह जाती है। गैस का फ्लेम लो है, लो फ्लेम पर ही हमें इसको रोस्ट करना है। 2 मिनट हो चुके हैं और हमने गैस को बंद कर दिया है। ठंडा होने के बाद हम मसालों को मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे। मसालों को हमने दरदरा पीस लिया है। अब हम आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। अब हम फिर से पैन लेंगे और इसमें ऐड करेंगे 3 बड़े चम्मच oil. Oil को हमें अच्छे से पका लेना है। Oil को हमने अच्छे से पका लिया है और हमने इसमें चुटकी भर हींग भी ऐड कर दिया है। गैस को हमने बंद कर दिया है। अब जो मसाले हमने मिक्सी में पीसे थे उनको हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 स्पून गरम मसाला, 1 स्पून मिर्च पाउडर, 1 स्पून हल्दी पाउडर, 1 स्पून अमचूर पाउडर एंड 2 स्पून नमक। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हमने जो तेल को गरम किया है उसे 1 चम्मच इसमें ऐड कर देंगे और इसको मिला देते हैं। तो आप देख सकते हैं मिर्च में मसाला भरने के लिए तैयार हो चुका है। और अब हम एक एक मिर्च को उठाएंगे और जो मसाला हमने तैयार किया है उसे इसके बीच में भर देंगे। इसी तरीके से सभी मिर्च को हम तैयार कर लेंगे। कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत ही आसानी से आप इस काम को कर सकते हैं। तो सभी मिर्च तैयार हो चुकी हैं, कितनी आसानी से ये तैयार हो चुकी हैं। और अब हम इसको एक प्लास्टिक के डिब्बे में या फिर कांच के किसी जार में रख सकते हैं। और जो मसाला बच चुका है उसको इसके ऊपर से ऐड कर दें।
और जो तेल हमने गरम किया है उसको मिर्च के ऊपर से डाल दें। तो बस मिर्च का अचार तैयार हो चुका है। और आप इसको एक दो बार बीच में धूप लगा दें और इसको डिब्बे को थोड़ा सा अलट पलट कर दें ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। आई होप आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। Bye bye.